अगर आप भी जंगलों में हाइकिंग के लिए जाने का सोच रहे हैं, खासकर अमेज़न के जंगलों में, तो पहले ये मूवी देख ले, जिसके बाद शायद ही आप जाने का हिम्मत कर सकेंगे। यह movie real adventurer Yossi Ginsberg की है। 1981 में वह 21 इयर्स की एज में अमेज़न के रेन फॉरेस्ट में थ्री वीक अपने लाइफ का सबसे भयानक एक्सपीरियंस लिए थे। मूवी 2017 में रिलीज हुई थी, जिसमें योसी गिंसबर्ग की भूमिका डैनियल जैकब रेडक्लिफ ने निभाई थी। तो चलिए मेरे साथ अमेज़न के जंगलों में। मूवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं योसी खुद अपनी स्टोरी नरेट कर रहे हैं। वह बताते हैं कि वे हमेशा से ही कुछ हटकर करना चाहते थे। उन्हें यूनिवर्सिटी, जॉब, फैमिली में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो चाहते थे कुछ एडवेंचरस जगह में जाना, जैक स्पेरो का छुपा हुआ खजाना खोजना या स्नेक आइलैंड खोजना। इसलिए वो बोलीविया पहुंच जाते हैं। फिर हम जोसी को देखते हैं जो सुंदर नज़ारों का मजा लेते हुए अपने सफर को स्टार्ट करते हैं और एक बोट पर बैठते हैं। तभी कोई किनारे से बोट रोकने के लिए आवाज देता है। फिर योसी उसे बोट में आने में हेल्प करते हैं। वो उसे अपना नाम मार्कस बताता है और फिर वो बोट एक सुंदर से आइलैंड पे जाकर रुकती है, जहाँ बोट से सभी पैसेंजर उतर जाते हैं। योसी और मार्कस भी वहीं उतरते हैं। योसी ट्रिप में एक लड़की से मिलता है। दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं और एक दूसरे के साथ बातें करते हैं। योसी उसे बताता है कि उसके डैड को लगता है वह अपनी लाइफ को बर्बाद कर रहा है। उन दोनों की सोच बहुत मिलती थी। फिर हम देखते हैं मार्कस और योसी मार्केट जाते हैं, जहां मार्कस को उसका फ्रेंड केविन मिलता है। वे दोनों काफी दिनों बाद मिले थे। मार्कस केविन से योसी को मिलवाता है। अब इन तीनों में बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है। योसी केविन को अपने पास्ट के सारे एडवेंचर्स के बारे में बताता है कि उसने अलास्का में मछली पकड़ी है, न्यूयॉर्क में ठंड में घूमे है और वेगस गया था जहां पे वो अपना सब कुछ गवा दिया था। और वे तीनों ड्रिंक एंजॉय करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं योसी, मार्कस और केविन साथ में लापिस जाते हैं। ये तीनों वहाँ बहुत घूमते हैं, मस्ती करते हैं। अगले दिन जब योसी अकेले घूम रहा था तभी उसे पीछे से कोई आवाज देता है, क्या तुम अमेरिकन हो? योसी उसे ना कहता है। ये आदमी कार्ल है जो कि फॉरेस्ट गाइड है। कार्ल योसी से बताता है कि जंगलों में रात बिताना, कीड़े मकोड़े की आवाज सुनना, ये सब बहुत ही मजेदार होता है। सभी जानवरों से घिरा होना एक अलग ही अनुभव है। यह सब सुनकर योसी बहुत ही एक्साइटेड हो रहा था। आगे कार्ल उसे बताता है कि एक समय वहाँ कुछ इंडियंस थे जो कि उस जंगल में रहते थे और फिर वे चले गए। उनकी छुपी हुई दुनिया कहीं खो गई। तो तुम उस जंगल में जाकर उनकी छुपी हुई दुनिया को खोजना चाहते हो। इसके बाद हम देखते हैं योसी अपने फ्रेंड को कार्ल के बारे में बताता है कि वह हमें अमेज़न के जंगलों के बीच इंडियंस की छुपी हुई दुनिया दिखा सकता है, हमें उसके साथ जाना चाहिए। वो अमेज़न जंगल की गहराइयों के लिए बहुत अच्छा गाइड है। मार्कस उसकी बातों से बिल्कुल भी सहमत नहीं था। उसे कार्ल कोई फ्रॉड लग रहा था। योसी उसे बताता है कि कार्ल खोई हुए इंडियंस से मिल चुका है, वहाँ की नदियों में सोना भरा हुआ है और वह उन्हें अपने फ्लाइट की टिकट कैंसिल करने को भी कहता है। ना चाहते हुए भी मार्कस और केविन योसी के साथ कार्ल से मिलने जाते हैं। केविन को कार्ल की बातों में जरा भी इंटरेस्ट नहीं था। तब कार्ल उसे बताता है कि तुम फोटोग्राफर हो ना, तो तुम्हें वहाँ ऐसे ऐसे फोटोज मिलेंगे कि तुम फेमस हो जाओगे। इसी तरह उनकी बातों से योसी और केविन जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, पर मार्कस को जाने का मन नहीं था। ये दोनों उसे भी मना लेते हैं। फिर ये लोग कार्ल के साथ जाकर मार्केट में हाइकिंग के लिए कुछ सामान ले लेते हैं, जैसे मैप, मेडिसिन की, एनर्जी की दवा, ये सब ले आते हैं। रूम में योसी अपने दोस्तों को बाइबल का एक छोटा सा बुक दिखाता है। यह बुक उसे उसके अंकल ने दिया था। फिर हम नेक्स्ट डे देखते हैं इन सब का सफर स्टार्ट हो जाता है। ये लोग हेलीकॉप्टर से अपोलो पहुंचते हैं। आज फोर्थ नवंबर 1981 है। वहाँ से आगे का रास्ता ये पैदल तय करते हुए आगे बढ़ते हैं। यह लोग जंगल के अंदर आ चुके थे। फिर रात में टेंट में सोते हैं। अचानक मार्कस चिल्लाने लगता है। उसे लगता है कोई भयानक कीड़ा उसके फेस पर था। बाद में पता चलता है कि वो एक बड़ी सी मत थी। वे लोग मार्कस पर हंसते हैं। नेक्स्ट डे ये लोग आगे के सफर के लिए निकल पड़ते हैं। योसी केविन काफी थक चुके थे, पर मार्कस इन सबसे ज्यादा थक गया था। उसे सही से चला भी नहीं जा रहा था। इस पर केविन और मार्कस के बीच में बहस हो जाती है, जो कि योसी संभाल लेता है। फिर किसी तरह ये लोग आगे बढ़ते हैं। रास्ता कच्चा था, पेड़ों के बीच से ये सब आगे बढ़ रहे थे। फिर ये लोग जंगल के बीच में बसे आदिवासी के एक कबीले में पहुंच जाते हैं, जहां इन्हें बिन कपड़े के नहाते हुए देखकर वे लोग इनका बहुत मजाक उड़ाते हैं। रात में वे लोग कबीले वालों के साथ ही रहते हैं। दूसरे दिन हम देखते हैं मार्कस अपने पैरों पर दवा लगा रहे हैं, उसके पैर खराब हो रहे हैं। फिर ये आगे के लिए निकल पड़ते हैं, जहाँ नदी में इन्हें एक छोटा सा सोना का टुकड़ा भी मिलता है। केविन को भी यहाँ बहुत सुंदर सुंदर फोटोज मिलते हैं। ये लोग बहुत खुश थे। फिर आगे बढ़ते हुए कार्ल एक बंदर का शिकार करता है। डिनर में इन्हें भुना हुआ बंदर मिलता है। मैं तो नॉन वेजिटेरियन हूँ, पर ये भुना हुआ बंदर देखकर मेरी भी भूख मर जाएगी। केविन और योसी किसी तरह बंदर का मीट टेस्ट करते हैं, जो उन्हें टेस्टी लगता है, पर मार्कस को ये सब देखकर वॉमिटिंग आने लगती है। फिर कार्ल उनके लिए थोड़ा सा राइस बनाता है। फिर हम देखते हैं कि अगले दिन कार्ल मार्कस के पैर में दवा लगा रहा है। मार्कस के पैर की हालत पहले से और भी ज्यादा खराब हो गई है, उसका स्किन सड़ रहा था। यह सफर अभी भी बहुत लंबा था। मार्कस के पैरों की वजह से ये लोग काफी स्लो चल रहे थे। यह मार्कस को समझ आ रही थी कि इसकी वजह से उसके दोस्तों को परेशानी हो रही है, पर वो कर भी क्या सकता था। ये लोग मार्कस के लिए पानी से जाने का तय करते हैं। इस बात से कार्ल एग्री नहीं था, पर इन तीनों का फैसला था, इसलिए यही तय हुआ। वे लोग राफ्ट बनाते हैं पानी से होकर चले जाने के लिए, पर बीच में कार्ल और केविन में बहस हो जाती है। किनारे आने पर कार्ल उन सबसे कहता है कि अब वो उनके साथ नहीं जाएगा। मार्कस की पैर की हालत भी ठीक नहीं थी, इसलिए कार्ल और मार्कस वापस अपोलो के लिए रिटर्न हो जाते हैं। केविन और योसी राफ्ट से आगे बढ़ जाते हैं। सफर बहुत इंजॉय कर रहे होते हैं। तभी पानी की लहर तेज हो जाती है और इनका राफ्ट पलट जाता है। इसी तरह ये लोग पानी के बीच के एक बड़े से पत्थर को पकड़ लेते हैं। पानी की लहर और भी तेज होती जाती है और योसी बहुत ही घबरा जाता है। केविन बचपन से ही पानी के किनारे पला बड़ा था, इसलिए वो खुद को संभालते हुए योसी से कहता है, मैं किनारे तक जाता हूँ और बेलों से रस्सी बनाकर फेंकूंगा और तुम्हें खींच लूंगा। जब केविन किनारे पहुंचता है तब देखता है योसी पानी की लहर में बह गया है। योसी जब बचकर किनारे तक पहुंचता है तो वह देखता है वो केविन से बहुत दूर आ चुका है।
केविन उसे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। इस तरह ये दोनों अलग हो जाते हैं और यहाँ से योसी की मुसीबतें स्टार्ट हो जाती है। फिर हम देखते हैं नदी के बाहर आकर योसी बैठा हुआ था, तभी उसे पानी में उसका बैग बहता हुआ दिखता है। वो जल्दी जाकर उसे उठा लेता है। अब उसके पास जरूरत के कुछ सामान है, जिनमें से वो सबसे पहले एनर्जी वाली टैबलेट लेकर खाता है। फिर केविन को खोजता है और वो उसे वहाँ कहीं नहीं मिलता। एक जगह शांत होकर फिर वो बैठ जाता है और मैप बनाता है जितना कि उसे याद था, ताकि वो यहाँ से निकल सके। फिर वो आगे बढ़ जाता है। वो आगे बढ़ते हुए निशान के तौर पर अपने कुछ सामान पीछे छोड़ता जाता है ताकि अगर केविन उसे खोजे तो इस रास्ते से आ सके। वो बहुत ही भूखा था। उसे एक फलों का पेड़ मिलता है। वह जल्दी पेड़ पर चढ़ जाता है। तभी पेड़ की टहनियों में उसे एक मोटा सा सांप दिखता है और वो डर से नीचे गिर जाता है। फिर योसी सोचता है कि अगर जंगल में आए हैं तो हिम्मत तो करनी पड़ेगी, इसलिए वो दोबारा पेड़ पर चढ़ जाता है और फिर सांप को खींचकर नीचे फेंक देता है और एक बड़े से पत्थर से सांप का सर कुचल देता है। इस तरह हम देखते हैं सरवाइव करने के लिए लाइफ खुद ही ट्रेनिंग देने लगती है। धीरे धीरे रात हो जाती है और वो पेड़ के नीचे सो जाता है। सपने में उसे खाना ही खाना दिखाई दे रहा था। फिर अब अगली सुबह हम देखते हैं योसी गिरता पड़ता आगे बढ़ता है। भूख से वह कुछ फल खाने की कोशिश करता है पर वो खाने लायक नहीं थे। यह दिन बिना कुछ खाए ही बीत जाता है। फिर रात में वह एक पेड़ के नीचे सोता है। आधी रात में उसे लगता है कि उसके आसपास कोई है। वह देखता है तो मार्कस था। जब वो टॉर्च जलाता है तो वहाँ कोई भी नहीं था। समझ जाते हैं कि योसी को इस तरह अकेले रहने की वजह से हेलुसिनेशन होने लगा है और वो पागल हो रहा है। तभी झाड़ियाँ हिलती है और वहाँ एक जैगुआर था। योसी ने जल्दी खुद को संभाला और अपने बैग से लाइटर और स्प्रे निकाला और फायर करता है, जिससे डरकर वो जैगुआर वहाँ से भाग जाता है। जंगल में रहना उतना आसान नहीं है जितना हम इमेजिन करते हैं। यह तो योसी को देखकर समझ आ ही रहा था। नेक्स्ट डे जब योसी जगता है तो उसके सर पे बहुत दर्द हो रहा था और फूला हुआ था, जिसके अंदर कुछ हिल रहा था। इस वक्त योसी सेल्फ में डॉक्टर बन जाता है और चिमटी लेकर अपना ऑपरेशन स्टार्ट कर देता है। चिमटी से उस फूले हुए हिस्से को वो चीरता है। अंदर कोई कीड़ा था जो चिमटी के पकड़ में नहीं आ रहा था और अंदर हिल रहा था। खून से सना हुआ वो कीड़ा बहुत ही घिनौना लग रहा था। फिर उस कटे हुए जगह में अपनी उंगली डालकर उस कीड़े को पकड़कर वो बाहर खींच कर निकालता है। उसका दर्द तो हम फील भी नहीं कर सकते। इसके बाद उसे बहुत भूख लगी थी। उसे चिड़िया के दो अंडे दिखते हैं। वो चिड़िया को सॉरी बोलकर उन अंडों को खा जाता है। इससे उसमें थोड़ी एनर्जी आ जाती है और वो आगे बढ़ जाता है, जहाँ उसे आदिवासियों का कुछ सामान मिलता है जो उसके काम का नहीं था। योसी बहुत थक जाता है। जब वह अपना जूता खोलता है तब हम देखते हैं कि उसका पैर बुरे तरह से सड़ रहा है। उससे बहुत ही दर्द हो रहा था। इस वक्त उसे मार्कस की याद आती है। उसका पैर भी इसी तरह से सड़ रहा था। वो मार्कस को सॉरी बोलता है और वो बहुत ही रोता है कि वह इतना डरपोक था कि मार्कस को इस हालत में भी अकेला छोड़। नेक्स्ट डे जब योसी आगे बढ़ता है तो उसे किसी के पैरों के निशान दिखते हैं। वो खुश हो जाता है कि शायद केविन आसपास ही है। वो केविन को आवाज देता है। फिर उसे रियलाइज होता है कि ये उसी के पैर के निशान है, क्योंकि वहाँ वही अंडे थे जो कल उसने खाए थे। वो बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो जाता है और बहुत रोता है। दूसरी तरफ कुछ आदिवासियों को केविन मिलता है। वह पानी के किनारे बेहोश पड़ा था। वे लोग उसे अपने साथ कबीले में ले जाते हैं, जहां होश आने पर वो एक ऑफिसर से योसी को खोजने के लिए हेल्प मांगता है और प्लेन से योसी को खोजने के लिए जाता है। योसी पेड़ों के बीच में था। प्लेन का आवाज सुनकर वह अपना लाल कपड़ा हिलाता है, पर केविन उसे नहीं देख पाता क्योंकि ऊपर से सिर्फ पेड़ ही पेड़ दिख रहे थे और वे लोग चले जाते हैं। लेकिन केविन को भरोसा था कि योसी अभी भी जिंदा है। हाँ, दूसरी तरफ प्लेन के चले जाने से योसी बहुत ही निराश हो जाता है और बहुत रोता है। केविन हार नहीं मानता और वो वापस ऑफिसर के पास जाता है हेल्प के लिए। तब ऑफिसर उसे बताते हैं कि एक आदमी है जो उसका मदद कर सकता है। केविन उसके पास जाता है, वो मदद करने से मना कर देता है और वो यह भी कहता है कि सत्रह दिन हो गए, इस जंगल में कोई अकेला जिंदा नहीं रह सकता। पर केविन को विश्वास था कि उसका दोस्त अभी भी जिंदा है, इसलिए बाद में वे नदी के रास्ते से होते हुए बोट से योसी को खोजने के लिए निकल जाते हैं। यहाँ दूसरी तरफ हम योसी को देखते हैं जो कि काफी कमजोर हो गया था और वो जमीन में लेटा हुआ था। तभी उसे किसी की आवाज सुनाई देती है। वह देखता है तो एक आदिवासी लड़की थी। वह दोनों एक दूसरे की लैंग्वेज नहीं समझ रहे थे, इसलिए वो लड़की डर जाती है। पर योसी उसे समझाता है कि वो उसे हार्म नहीं करेगा। वो लड़की भी रास्ता खो गई थी, इसलिए दोनों साथ साथ आगे बढ़ते। योसी पूरे रास्ता उससे बातें करते रहता है क्योंकि काफी दिनों के बाद उसे कोई इंसान मिला था। रात में योसी उस लड़की के साथ ही सो जाता है और नींद में भी वो उससे बातें करते रहता है। वो कहता है कि भगवान हमारे साथ है, वो हर रात हमें सोने के लिए एक पेड़ देते हैं, वो हमारे साथ है, हम यहाँ से जल्दी बाहर निकल जाएंगे। बोलता हुआ उस लड़की को वो सहलाता है जैसे कोई छोटी बच्ची हो। पर अचानक उसकी आंखें खुल जाती है और वो देखता है कि वहाँ कोई भी नहीं है। मतलब वो इस हद तक अकेला हो गया है उसे भ्रम होता है कि कोई लड़की उससे मिलती है, उसके साथ खाती है, उसके साथ रहती है, उसके साथ सोती है। धीरे धीरे योसी अपना मानसिक संतुलन खोता जा रहा था। यह जंगल उसे पागल बना रहा था। किसी तरह वो खुद को संभालता है और आगे बढ़ता है, पर आगे जाकर योसी एक दलदल में गिर जाता है और बाहर निकलने की बहुत कोशिश करता है, पर वो जितना कोशिश करता है वो उतना ही अंदर धंसता जाता है। तभी उसे अंकल का दिया हुआ बाइबल का वो छोटा सा बुक दिखता है जो कि दलदल में गिर गया था। योसी को अपने अंकल की बातें याद आती है। अंकल उनसे कहते थे ईश्वर हमेशा हमारे साथ है। फिर योसी शांत हो जाता है और एक डाली को पकड़कर खुद को स्लोली स्लोली बाहर खींचता है और बाहर निकल आता है। लेकिन अब उसमें जरा भी ताकत नहीं रह गया था। वो बेसुध होकर जमीन में पड़ गया। तभी उसे एक पेड़ में जंगली चींटियां दिखती है। खुद को जिंदा रखने के लिए वो अपने कपड़े उतारकर उन चींटियों को खुद के ऊपर गिरा लेता है। चींटियों के काटने से उसके शरीर तड़पने लगता है और वो बहुत तेजी से दौड़ने लगता है। साथ ही उसे अपने लाइफ का फुल फ्लैशबैक दिखता है। दौड़ता हुआ वो नदी के किनारे आ जाता है। रात भी हो चुकी थी और नदी के किनारे उसे एक कछुआ दिखता है, पर वो उसे मारता नहीं क्योंकि उसे कहीं ना कहीं उस कछुए में अपनी हालत दिखती है। वो उसे छोड़ देता है, साथ ही जीने की उम्मीद भी छोड़ देता है और आंखें बंद करके वहीं लेट जाता है। दूसरे दिन केविन योसी को खोजता हुआ बोट लेकर उसी जगह पहुंच जाता है और योसी को बहुत आवाज देता है। योसी उसकी आवाज सुनकर जग जाता है। अब तक वो मरा नहीं था, लेकिन उसमें आवाज देने के लिए भी ताकत नहीं बची थी। किसी तरह वो खड़ा होता है। यहाँ केविन योसी को न पाकर वापस जाने लगता है। उसे जाता हुआ देखकर योसी धीमे से आखिरी शब्द बोलता है, केविन।
केविन को फील हो जाता है कि योसी ने उसे आवाज़ दी है। वो मुड़कर देखता है तो हड्डियों का ढांचा बना हुआ योसी उसे लाचार आंखों से देख रहा था। उसकी हालत देखकर केविन और बोट चालक शॉक्ड हो जाते हैं। वे लोग बोट घुमाते हैं और योसी को बोट में बैठाकर उसी कबीले में ले आते हैं। वहाँ सभी हैरान होकर योसी को देख रहे थे। 19 दिनों तक अकेले इस भयानक Amazon के जंगल में एक अकेला कैसे जिंदा रह सकता है। वे लोग योसी को पानी देते हैं और सभी ईश्वर का शुक्रिया करते हैं और यही मूवी खत्म हो जाती है। अब बात करते हैं मेरे पर्सनल ओपिनियन की, तो इस मूवी की तारीफ करने के लिए वर्ड भी कम पड़ जाते हैं। पूरी मूवी में जंगल और उसके खौफनाक सच्चाई हमारी होश उड़ा देती है। डैनियल जैकब रेडक्लिफ ने इजरायली adventurer Yossi Ginsberg का रोल प्ले किया है और बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है। जो भी डैनियल का फैन है उन्हें पता ही होगा कि डैनियल की एक्टिंग हमेशा से ही माइंड ब्लोइंग रही है। इस मूवी के लिए उसने अपने वजन तक कम किए ताकि वो भूखे और कमजोर दिख सके। इससे पता चलता वो कितने हार्ड वर्किंग है। मूवी के बाकी कैरेक्टर ने भी बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है और लोकेशन तो बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप ये मूवी देख रहे होंगे तो आपको लगेगा कि आप उस जंगल में ही पहुंच गए हैं। अगर आप सभी को एडवेंचर थ्रिल से भरी हुई मूवी देखने का शौक है तो इस मूवी को मिस मत कीजिएगा। और अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसे ही वीडियोस को एंजॉय करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.